Hello welcome guys to Spartan Tech. मेरा नाम है ऋषभ और आज से मैं स्टार्ट करने वाला हूँ स्पार्टन न्यूज़ सेक्शन अपने चैनल पे। तो यहाँ पे इसका ये पहला एपिसोड होगा और ये सीरीज़ में मैं कोशिश कर रहा हूँ पहले 10 एपिसोड्स डालने की कोशिश करूँगा, फिर जैसे जैसे अगर हमें व्यूअरशिप मिलती जाती है तो मैं इसको आगे भी कंटिन्यू करूँगा। और यहाँ पर हम Q&A session भी कर लेंगे और इन वीडियोस को मैं 5 मिनट का रखने की कोशिश करूँगा, जिनसे आपको जल्दी से जल्दी काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाए टेक वर्ल्ड की। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट, अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब तो कर ही दीजिए ताकि आप फ्यूचर में भी इन एपिसोड्स को देख पाएँ। So let's get started. तो पहले स्टार्ट करते हैं realme 5 series के साथ, जो कि 20 अगस्त को अनवील होने वाली है फ्लिपकार्ट पर और एक इवेंट वगैरह भी होने वाला है Realme का। तो वहाँ पे हमें डीप इंसाइट्स मिलने वाले हैं इन फ्यूचरिस्टिक से डिवाइसेस के बारे में। यहाँ पे हमें 4 कैमरास देखने को मिल रहे हैं दोनों ही फ़ोन्स पे, जो कि बहुत ही अच्छी बात होगी क्योंकि इस प्राइस पॉइंट पे one of the first phones होंगे ये जिनमें क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर एक और बात मैं क्लियर करना चाहूँगा, ये 64 मेगापिक्सल वाले फ़ोन्स नहीं होने वाले, बेसिकली ये 48 मेगापिक्सल वाले फ़ोन होने वाले IMX 586, जो कि 5 Pro में देखने को मिलेगा। आपको 16 मेगापिक्सल का सेंसर देखने को मिलेगा realme 5 पे। जो 64 मेगापिक्सल के सेंसर की बात हो रही है सैमसंग की तरफ से ISOCELL GW1 वाला जो सेंसर है वो आपको शायद Realme X Pro में देखने को मिलेगा, जो कि दिवाली के आसपास आपको देखने को मिलने वाला है। तो मैं बात करता हूँ realme 5 की, तो यहाँ पे आपको देखने को मिल सकता है स्नैपड्रैगन 665, जो कि स्पेकुलेशन है मेरे हिसाब से। अगर इसका प्राइस 10,000 से नीचे रखने वाली है कंपनी तो 665 तो नहीं डाल पाएगी कोई। और जहाँ तक बात है realme 5 Pro की, तो वहाँ पे कंपटीशन उस रेंज में बहुत ज़्यादा है और उसको खुद का कंपटीशन भी देखना पड़ेगा Realme 3 Pro के साथ। तो यहाँ पे हमें शायद से स्नैपड्रैगन 712 देखने को मिल सकता है। और 730 की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर अगर Realme 730 के साथ जाती है तो Realme जो सीरीज़ है एज अ 5 Pro वाली जो सीरीज़ है वो वाली सीरीज़ का प्राइसिंग ब्रेक हो जाएगा, क्योंकि 730 काफ़ी एक्सपेंसिव चिप है, जैसे मैंने एक वीडियो में डिस्कस किया है। तो वहाँ पर आप देख सकते हैं प्राइसिंग इंक्रीज हो जाएगा और जो Realme का ट्रेंड है वो मेरे हिसाब से Realme तोड़ना नहीं चाहेगा, तो इसमें हमें शायद 712 देखने को मिल सकता है। यहाँ पे कैमरा सेंसर्स की बात करते हैं realme 5 Pro की, तो यहाँ पे आपको प्राइमरी में देखने वाला है IMX 586 48 megapixel का सेंसर। दूसरा कैमरा आपको देखने वाला मैक्रो शॉट वाला कैमरा, जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग हो सकता है, और वाइड एंगल लेंस देखने को मिलने वाला है जो कि 119 डिग्रीज का फील्ड ऑफ व्यू होगा जिसमें। और फोर्थ कैमरा जो कि टेलीफोटो डाल सकती थी कंपनी, वहाँ पे उन्होंने डेप्थ सेंसर को अपनाया है, पता नहीं क्यों। और दोनों फोन्स में कुछ इसी तरीके का सेटअप है। सो नेक्स्ट हम चलते हैं अपने सेक्शन में जो कि है Mi A3 या फिर Mi A3। यहाँ पर Xiaomi 21 अगस्त को इसको अनवील करने वाली है और Amazon पे टीजर आ चुका है इसका, आप अभी देख सकते हैं जाके। तो जहाँ तक बात है Mi ए सीरीज़ की, तो एज अ सीरीज़ काफ़ी इनोवेटिव से सीरीज़ है और एंड्रॉयड 1 को जब इम्प्लीमेंट करा है शाओमी ने जितनी बार भी काफ़ी अच्छी तरीके से किया है। जैसे Mi A1, Mi A2 दोनों फ़ोन ही काफ़ी अच्छे थे। और जहाँ तक बात है Mi A3 की, तो यहाँ पे परफॉर्मेंस को वो मैच नहीं कर पा रहा है नोट सीरीज़ की भी, क्योंकि देखा जाए तो आज से पहले Mi A1 और A2 भी काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस देते थे नोट सीरीज़ के हिसाब से ही। और जहाँ तक बात है Mi A3 की, यहाँ पे हमें स्नैपड्रैगन 665 देखने को मिलने वाला है, जो कि फेयरली ठीक चिप है, लेकिन 675 या फिर 710 जितनी पावरफुल चिप नहीं है। तो यहाँ पे हमें पीछे ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलने वाला है, जो कि हमें एक एक्स्ट्रा वाइड एंगल लेंस दिया जाएगा और जो तीसरा लेंस होगा वो डेप्थ सेंसर होगा, जो ज़्यादा किसी काम का नहीं होता। अगर टेलीफोटो भी डाला जाता है तो काफ़ी काम आता है टेलीफोटो। यहाँ पर एक और स्पेकुलेशन है कि Mi A3 में आपको AMOLED screen देखने को मिलने वाली है। तो जो AMOLED screen है उससे फ़ोन का प्राइस काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा और स्पेकुलेशन में 20,000 का प्राइस आ रहा है Mi A3 में। तो आपको ये डिसाइड करना होगा कि अगर आपको एंड्रॉयड 1 चाहिए तो ही आप इसको कंसीडर करें, वरना तो मैं आपको ये कंसीडर करने के लिए नहीं बोलूँगा। और नेक्स्ट न्यूज़ है जियो की तरफ से। यहाँ पे jio fiber का रिलीज़ हो गया, कुछ दिनों पहले अनाउंस कर दिया गया है रिलायंस की तरफ से। और जो प्लान है काफ़ी इंटरेस्टिंग है और ज़्यादा डिटेल अभी पता नहीं है, लेकिन 700 से स्टार्टिंग हो रहा है प्लान 100 Mbps का स्पीड वाला, जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग हो सकता है, क्योंकि अगर जियो की रीच देखी जाए तो वो बाकी ब्रॉडबैंड कंपनीज से काफ़ी ज़्यादा है और इनका जो रीच अभी चल रहा है और जो लो इंटरेस्ट दिखा रहे हैं jio fiber में, तो वो भी बहुत ज़्यादा है। तो जियो का जो फाइबर नेट हमें 5 सितंबर से रोल आउट देखने को मिलेगा वो काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा। और इसका हाईएस्ट प्लान आपको 10,000 रुपीज़ का समथिंग का, और आपको एक लाइफ लॉन्ग प्लान भी देखने को मिल रहा है इसमें, जिसमें आपको एक फ्री टीवी दिया जाएगा और एक सेटअप बॉक्स भी दिया जाएगा। कुछ दिनों से हॉट टॉपिक बना हुआ है वो, क्योंकि जो फर्स्ट डे फर्स्ट शो करके एक सर्विस निकाल रही है jio fiber ही, तो आप फर्स्ट डे पर ही जैसे मूवी लॉन्च होती है तो अपने घर पर ही वो मूवी देख सकते हैं। तो यहाँ पर सिनेमा हॉल्स वगैरह वाली कंपनीज के स्टॉक्स वगैरह में प्रॉब्लम हो रही है, तो ये सब भी काफ़ी इंटरेस्टिंग बातें चल रही है टेक वर्ल्ड में। और एक बोनस न्यूज़ यहाँ पर हमें OnePlus 7T Pro देखने को मिल रहा है, और जो कि काफ़ी सिमिलर है 7 Pro से ही, तो ज़्यादा कुछ नहीं है इसमें। जैसे डेवलपमेंट आती है तो नेक्स्ट एपिसोड में हम इसको देखते हैं। तो इतना था गाइस इस स्पार्टन न्यूज़ सेक्शन के लिए, और नीचे कमेंट्स करके बताइए, नेक्स्ट वीडियो में वो आंसर करने की कोशिश करूंगा उन क्वेश्चंस का, और मैं आपके कमेंट ज़रूर पढ़ूंगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।